आज का ये विदाई का संदेश जो हमारे बीच में देने के लिए देव संस्कृति विश्वविद्यालय के प्रतिकुलपति dr chinmay pandya जी उपस्थित हैं। विश्व में कई सारे अवार्ड और सम्मान आपको शोभित हैं। मैं बड़ी श्रद्धा से आमंत्रित करता हूं, भाई साहब पधारें और जाते जाते हम सबको पाथे और कुछ काम की बातें बताते चलें।
मित्रों, सबसे पहले परम पूज्य गुरुदेव को, परम वंदनीय माता जी को, उनकी सूक्ष्म उपस्थिति को, उनके सूक्ष्म सानिध्य को, उनके सूक्ष्म संरक्षण को साक्षी मानकर gayatri mantra के साथ अपनी बात आरंभ करना चाहूँगा। gayatri mantra सद्बुद्धि का, सद्ज्ञान का, सद्भाव का, सन्मार्ग का मंत्र है। मनुष्य को आज की तारीख में सारे मार्ग याद रहते हैं, सिर्फ जीवन का मार्ग याद नहीं रहता। हम लोग निरंतर की आपाधापी में, रोज की भागदौड़ में, इधर उधर के क्रम में उस दिशा को भूल जाते हैं जिस दिशा को, जिस लक्ष्य को, जिस उद्देश्य को लेकर हम लोग इस धरती पर पैदा हुए हैं। एक ऋषि की कथा मुझे याद आती है कि ऋषि अपने शिष्य के साथ जा रहे थे, तो उनने देखा शिष्य ने कि एक हाथी जो है बड़ा लंबा चौड़ा, छोटे से तने से उसके महावत ने उसको बांध दिया है, रस्सी से बांध दिया है। तो शिष्य के मन में जिज्ञासा हुई, उसने महावत से पूछा कि भैया ये हाथी तो काफ़ी विशाल है, मजबूत है, कभी भी तोड़ा करके भाग सकता है, इस रस्सी को भागता क्यों नहीं है? उन्होंने कहा ऐसा है भैया, ये हाथी को हमने छोटे से पाला है, जब छोटा था तो इतनी रस्सी और इतना बड़ा तना इसके लिए काफ़ी पड़ता था, और इसने शुरू में भागने का बहुत प्रयत्न किया, जब भाग नहीं पाया तो अब इसके मन में आदत पड़ गई है कि मैं भाग नहीं सकता। तो ये तो बड़ा हो गया है पर मन वहीं का वहीं पर स्थिर है, ये इसके दिमाग से हटता नहीं है कि मैं यहाँ से भाग नहीं सकता, और इसके पास भागने का मार्ग होते हुए भी भाग नहीं पाता। वैसे ही दोस्तों, हम लोग जीवन के संस्कारों में, इधर उधर के कर्मों में इतना उलझ करके रह जाते हैं कि जब जीवन से मुक्ति का मार्ग सामने भी खड़ा होता है तो दिखाई नहीं पड़ता, आदमी उन्हीं आदतों का शिकार होकर के रह जाता है। और उन आदतों से निकलने के लिए, हमारे जीवन को सन्मार्ग के पथ पर ले जाने के लिए, हमारे जीवन को सद्बुद्धि की, सद्भाव की दिशा में ले जाने के लिए जो मंत्र है वो माँ गायत्री का मंत्र है। आज की तारीख में गाड़ियों के अंदर GPS लगे हुए आते हैं, ग्लोबल पोजिशनिंग सिस्टम। आप कहीं पर भी हो वो आपको रास्ता बता देंगे कि किधर जाने की आवश्यकता है। माँ गायत्री का मंत्र हमारे जीवन का GPS है। कभी भी हम लोग भटक जाएं, जन्म जन्मांतरों में चले जाएं, कुकर्मों में चले जाएं, तो हमारे जीवन को सही दिशा दिखाने के लिए जो GPS काम करता है कि आप कहीं पर भी हो बेटा, आप इस रास्ते को फॉलो करके हमारे पास आ जाओ, वो माँ गायत्री का मंत्र है। तो इस भावना के साथ कि माँ गायत्री के लिए उठी हमारे मन से पुकार, परम पूज्य गुरुदेव के लिए, परम वंदनीय माता जी के लिए हमारे मन से उठी पुकार हमारे अंतर्मन को पवित्र करे, चित्त को निर्भर करे, कर्मों को हल्का करे, जीवन को दिशा दे, मन को लक्ष्य दे, कर्मों को उद्देश्य दे। इस भावना के साथ एक बार हम लोग gayatri mantra करेंगे, मन स्थिर करके माँ गायत्री को आवाहन, परम पूज्य गुरुदेव को, परम वंदनीय माता जी को निमंत्रण।
ॐ भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात्। परम पूज्य गुरुदेव परम वंदनीय माता जी के सूक्ष्म सानिध्य में आज के इस Bhavishya Nirmata Satra महाराष्ट्र क्षेत्र के इस कार्यकर्ता शिविर के अंतिम दिन महाराष्ट्र से भारत के सभी क्षेत्रों से आए हम लोगों के अपने परम पूज्य गुरुदेव के परम वंदनीय माता जी के अंश gayatri pariwar के सभी समर्पित वरिष्ठ नैष्ठिक कार्यकर्ता भाइयों बहनों मित्रों, विगत दिनों एक ऐतिहासिक घटना घटी। एक ऐसी घटना घटी है कि जिसका संदर्भ लेकर हम लोग सूक्ष्म जगत में घट रहे घटनाक्रमों की तीव्र आहट को महसूस कर सकते हैं, उसकी हलचलों को अनुभव कर सकते हैं। निमित्त कोई भी बना हो, पर उस घटना के सूत्र उसी दिव्य सत्ता से, उसी अवतारी सत्ता से जाकर के जुड़ते हैं जिनको कि हम लोग परम पूज्य गुरुदेव के नाम से, परम वंदनीय माता जी के नाम से जानते हैं। जिस महान परंपरा के हम सभी गौरवशाली वंशज हैं, शिष्य हैं, पुत्र हैं, अनुगामी हैं। आज से वर्षों पहले परम पूज्य गुरुदेव महाराजा सिंधिया के निमंत्रण पर ग्वालियर पधारे थे और जब यज्ञ की पूर्णाहुति हुई तो परम पूज्य गुरुदेव ने कहा कि भाइयों और बहनों, आप लोग जो भी यहाँ पर उपस्थित हैं, आप लोग मेरा नाम लिख लीजिए कि इस दिन आज की तारीख में यहाँ पर श्री राम शर्मा आचार्य जी मथुरा से आए थे। अपनी अपनी डायरी में नोट कर लीजिए, अपनी अपनी कॉपियों में नोट कर लीजिए, लाल शाही से, नीली शाही से, काली शाही से, जिससे मन करे लिख लीजिए। इस बात को लिख लीजिए कि आज से 50 वर्ष बाद भारत की धरती से काला धन विदा होने जा रहा है। यहाँ पर लोग धन को, रुपयों को, पैसों को रद्दी की तरह से फेंकेंगे। और सिर्फ उसी लेक्चर को हम लोग आधार मान करके क्यों चलें दोस्तों, हम लोग परम पूज्य गुरुदेव के वांग्मय को उठा करके देखें, युग निर्माण योजना लक्ष्य स्वरूप वो कार्यक्रम को उठा करके देखें, महाकाल और उसकी प्रत्यावर्तन प्रक्रिया पृष्ठ 56 से पृष्ठ 158 को उठा करके पढ़ें, गुरुवर की अमृतवाणी को, धरोहर को पढ़ें, क्रांतिधर्मी साहित्य को उठा करके पढ़ें, अखंड ज्योति के जनवरी 1988 के कुंडलिनी विशेषांक को उठा करके पढ़ें। और आपको एक नहीं दोस्तों, हजार जगह पर स्पष्टतापूर्वक गुरुदेव के शब्दों में लिखा हुआ मिल जाएगा कि कल की दुनिया से धन विदा होने जा रहा है, धन व्यक्तिगत संपदा नहीं रह जाएगा, समाज का है, आपको लौटाना पड़ेगा। ये तो मैं नहीं कहता कि इस एक निर्णय मात्र से वो दिन आ जाएगा। हो सकता है कि उस दिन को देखने के लिए हम लोगों को भी 8 और 10 वर्षों का और निरंतर इस तरीके के प्रयासों का इंतजार करना पड़े, प्रतीक्षा करनी पड़े। पर मैं जरूर कहता हूं दोस्तों कि घटनाक्रम उस दिशा की ओर इशारा है जिसकी ओर परम पूज्य गुरुदेव सदा से कह करके गए कि दुनिया बदल रही है।
इस युग का नया निर्माण हो रहा है। ये समय बड़े तेजी से मिशन के विस्तार का है। ये समय जागने का है, जगाने का है। ये समय उठने का है, उठाने का है। ये समय दौड़ने का है, दौड़ाने का है। ये समय चलने का है, चलाने का है। ये समय यदि कुछ नहीं है तो मात्र सोने का और सुलाने का नहीं है। ये समय लोगों को आगे बढ़ाने का है। इसलिए मैं कहूँगा दोस्तों कि यहाँ से जाते समय में बाकी संदेशों के अतिरिक्त एक महत्वपूर्ण संदेश को भी हम लोग यहाँ से लेकर के जाएं कि जिसको भी आप लोग अपना मानते हो, जिसको भी आत्मीय मानते हो, जिसको भी स्वजन मानते हो, जिसको भी संबंधी मानते हो, उसको आप एक आमंत्रण परम पूज्य गुरुदेव की नाव पर चढ़ने का जरूर दे दीजिए। पुराणों में कथा आती है कि जब जब प्रलय का समय आता है तब तक भगवान मनु नाव लेकर के निकलते हैं। जो जो तकलीफ में होते हैं उन उनको अपनी नाव में चढ़ा लेते हैं, ताकि जब सृष्टि का नवनिर्माण हो तो वो लोग सुरक्षित रह सकें जो भगवान मनु के पास थे। ये समय ऐसा ही है दोस्तों। इस समय भगवान शिव ने अपनी डमरू पर थाप देना शुरू कर दिया है। भगवान कृष्ण ने सुदर्शन को तानना शुरू कर दिया है। भगवान राम के हाथ प्रत्यंचा पर चढ़ चुके हैं, माँ काली के हाथ में खप्पर आ चुका है। ये समय तेजी से युग के बदलने का है और इस समय में वही लोग सुरक्षित रहेंगे जो गुरुदेव की नाव पर सवार होंगे। जो रहेंगे वो तरेंगे, जो नहीं रहेंगे वो मरेंगे। उनको बचने से कोई बचा नहीं सकता है दोस्तों। ये समय ऐसे सब लोगों को आमंत्रण देने का है जिनको आप लोग मानते हो। उनको कह दीजिए कि कल की व्यवस्था में यदि कोई एक जन सुरक्षित रहने वाला है तो मात्र वही रहने वाला है जो परम पूज्य गुरुदेव के विचारों को अपने जीवन में अपना करके जाएगा। बाकी सबके लिए जो व्यवस्था होगी उसमें उनको काल की कुदृष्टि का शिकार होना पड़ेगा। ये समय आमंत्रण देने का है, लोगों को अपना बनाने का है, लोगों को याद दिलाने का है कि जो गुरुदेव के विचारों पर, चिंतन पर चलने वाले लोग हैं उनकी सुरक्षा की जिम्मेवारी महाकाल की है, क्योंकि ये नाव मात्र नहीं है, महाकाल का घोंसला है। जो इसके अंदर रहेगा वो सुरक्षित रहेगा, जो इसके अंदर रहेगा उसकी व्यवस्था परम पूज्य गुरुदेव स्वयं करेंगे, वंदनीय माता जी स्वयं करेंगे। उनको याद दिलाने का है कि 2016 की इधर की दुनिया अलग, उधर की दुनिया अलग है। आप लोग 1942 का अखंड ज्योति का सत्युग विशेषांक उठा करके पढ़िए। गुरुदेव उसमें स्पष्ट शब्दों में लिख करके गए हैं कि आज की तारीख में हमारी कलम के माध्यम से जिस सतयुग की शुरुआत हो रही है उसको इस धरती पर आते आते 100 वर्ष हो जाएंगे। 2042 में जब वो समय आएगा दोस्तों, तब परम पूज्य गुरुदेव को अपना स्थूल शरीर छोड़े 52 वर्ष हो चुके होंगे। सन 1990 में 42 वर्ष हो चुके होंगे गुरुदेव ने शरीर छोड़ा। 26 वर्ष 1990 से अब तक के 2016 के हो चुके हैं और 26 वर्ष अभी से लेकर के 2042 तक के हैं। इसके इधर की दुनिया अलग, इसके उधर की दुनिया अलग। इधर हम लोग दहरी पर खड़े हैं, जो गुजर गया वैसा समय आने वाला नहीं। अब आज की तारीख के बाद आप लोग देखिएगा कि सब घटनाक्रम वैसे ही घटते जाएंगे जैसे गुरुदेव क्रांतिधर्मी साहित्य में कह करके गए। तो एक संदेश जो यहाँ से लेकर के जाने की आवश्यकता है दोस्तों, वो ये लेकर के जाने की आवश्यकता है कि युग तेजी से बदल रहा है।
युग के परिवर्तन के लिए जो घटनाक्रम है वो हमारी आंखों के सामने बदलते चले जाएंगे। और जितनों को भी हम अपना मानते हैं, जिनको भी स्वजन मानते हैं, जिनको भी आत्मीय मानते हैं, उन तक इस विचारों को पहुंचाने की आवश्यकता है कि आज की तारीख में आप गुरुदेव से जुड़ जाइए, माता जी से जुड़ जाइए। आज इस विदाई के अवसर पर दोस्तों, चूँकि हम लोग युग परिवर्तन की वेला में मिल रहे हैं, एक रात्रि में काले हो गए धन की विषम परिस्थितियों में मिल रहे हैं, ऐसे समय में मैं इसी विषय पर थोड़ी कुछ बातें कहना चाहूँगा कि हम लोगों ने देखा दोस्तों कि जो संसार है हमारा, ये दुनिया है, इसमें धन का, संपत्ति का, पैसे का बोलबाला है। क्यों है बोलबाला? ऐसा आखिर इस कागज़ के टुकड़े में और तांबे के सिक्के में क्या है कि हर कोई इसके पीछे इतना बेगाना और दीवाना दिखाई पड़ता है? चाहे पान वाला हो, चाहे राजनीतिज्ञ हो, चाहे राष्ट्राध्यक्ष हो, हर कोई इसके पीछे एकदम अपने आप को लुटा करके, गंवा करके बैठा है। इसलिए दोस्तों कि यदि आपके पास धन है तो आप मनचाही चीज़ खरीद सकते हैं। आपके पास जितना पैसा है आप उतनी चीज़ें खरीद सकते हैं। आपको घड़ी चाहिए खरीद सकते हैं, आपको गाड़ी चाहिए आप खरीद सकते हैं, आपको हवाई जहाज चाहिए आप खरीद सकते हैं। जितना पैसा आपके पास है उतना आप खरीद पाने की सामर्थ्य रखते हैं। शर्त एक ही है कि वो जो रुपया है, वो पैसा है, वो असली होना चाहिए। नकली पैसा आप लेकर के जाएं, जो बच्चों के चूरण के नोट चलते हैं, जो बच्चों की व्यापार खेलते हैं, उसके पैसे हम लेकर के जाएं, 2 करोड़ लेकर के प्रॉपर्टी डीलर के पास पहुंच जाएं, कहें साहब हमें ज़मीन दे दीजिए, वो कहेगा भाई साहब सर्दी के दिन है, आप लोग मूंगफली खाइए इसमें, पर इन पैसों का कोई मूल्य नहीं है, नकली है, इनका कोई मूल्य नहीं है। जो दुनिया में कीमत होती है वो असली की होती है, नकली की नहीं होती है। नकली चीज़ें मन बहलाने के लिए होती हैं, खेल खिलौने के लिए होती हैं, और असली चीज़ें उपयोग करने के लिए होती हैं। आप नकली नोटों को लेकर के चल रहे हो 2 करोड़ और कोई छीन करके भाग जाए तो आपको हंसी आएगी, और किसी के असली के 2 करोड़ चले जाए तो बेचारे की नींद ही उड़ जाएगी। लोग लेकर के जाएं और सारा पैसा लेकर के पहुंच जाएं बैंक मैनेजर के पास, उससे कहें कि साहब हमारे पास 2 करोड़ रुपया है, आप इसकी फिक्स डिपॉजिट कर दीजिए। तो बैंक मैनेजर कहेगा भाई साहब आप ऐसा करिए कि आप आगरा जाइए, बरेली जाइए, रांची जाइए, वहाँ के पागल खाने बहुत अच्छे हैं, वहाँ आप इलाज कराइए, पर इन पैसों को हमारे पास मत लाइए, इनको यहाँ लाने की कोई कीमत नहीं है, क्योंकि दुनिया में कीमत जो है वो असली की है, नकली की नहीं। आप पढ़ करके देख लीजिए, तमाम तरीके की मैगजीन्स में, तमाम तरीके की चीज़ों में आपको पढ़ने को मिलेगा कि आप फलाने वार को फलाने देवता के आगे 5001 रुपये लेकर के चढ़े जाइए, वहाँ पर आप 4 बार घंटे बजाइएगा, लौटते समय में नारियल जो है ज़मीन पर देख करके ज़ोर से फोड़ दीजिएगा, आपका काम हो जाएगा। भगवान करे हो भी जाए काम, पर ये मूर्खता में शामिल हो सकता है दोस्तों, इसका अध्यात्म से कोई लेना देना नहीं है। ये जो पागलपन है इसका अध्यात्म से कोई लेना देना नहीं है। यदि इस तरीके के काम करने से भगवान बुद्ध के तरह के व्यक्तित्व पैदा होते, परम पूज्य गुरुदेव की तरह के व्यक्तित्व पैदा होते, परम वंदनीय माता जी की तरह के व्यक्तित्व पैदा होते, तो फिर जीवन में परिष्कार का कोई महत्व नहीं रह जाता। फिर जीवन में परिवर्तन का, जीवन को आमूलचूल परिवर्तन देने का, आमूलचूल परिशोधन देने का कोई महत्व नहीं रह जाता।
नहीं साहब, हम तो सिर में से भभूत निकाल करके दिखाएंगे और हाथ में से दिए जला करके दिखाएंगे। बिल्कुल दिखाएं साहब, आप, आपके इस काम से 100-200 लोग इकट्ठे भी हो जाएंगे और कुछ लोग आपके कटोरे में पैसे भी डाल देंगे, पर इसका अध्यात्म से कोई लेना देना नहीं है। ये वो अध्यात्म है जो नकली है दोस्तों। ये वो अध्यात्म है जो लोगों को बहलाता है, फुसलाता है, भ्रम के जाल में लेकर के जाता है और इसका जीवन की उन्नति से, आध्यात्मिक उत्कर्ष से और अपने जीवन को आमूलचूल बदलने से कोई लेना देना नहीं है। असली अध्यात्म वो है जो जीवन को, सोच को, चिंतन को, व्यक्तित्व को बदलना सिखाता है। असली अध्यात्म वो है जो ये सिखाता है कि मनोकामनाओं की पूर्ति करने के स्थान पर मन को ही बदल लेना सबसे श्रेष्ठ है। मन की सारी कामनाओं की पूर्ति किसी के द्वारा संभव नहीं है दोस्तों। मन की आप एक कामना पूरी कर दीजिए तो वो दूसरी लेकर के आ जाएगा, दूसरी कर दीजिए तो तीसरी लेकर के आ जाएगा। उसको घड़ी चाहिए आप दे दीजिए तो गाड़ी मांगेगा, गाड़ी दे दीजिए तो घर मांगेगा, घर दे दीजिए तो हवाई जहाज मांगेगा। मन की कामनाओं की कोई पूर्ति नहीं कर सकता। आप लोग ययाति की कहानी आप लोगों ने पढ़ी होगी। ययाति राजा थे, 100 वर्ष का उनने जीवन जी लिया और 100 वर्ष का जीवन जीने के बाद जब शरीर छोड़ने की बारी आई तो मृत्युदेव लेने के लिए आए ययाति को। उनने कहा कि साहब आपके चलने का समय आ गया। तो ययाति ने कहा कि साहब मैंने अभी जीवन देखा नहीं है, अभी जीवन और देखना चाहता हूँ, अभी मेरे मन में बहुत सारी इच्छाएं हैं। उन्होंने कहा हमें कोई दिक्कत नहीं है, हमें तो किसी को लेकर के जाना है, यदि आपके स्थान पर कोई परिवार का व्यक्ति अपना शरीर देने को तैयार हो तो हम उसको लेकर के चले जाएंगे। तो ययाति ने इधर उधर देखा, बच्चों ने मना कर दिया, पर उनका जो पौत्र था, उनका पोता था, उसने कहा कि साहब मेरा जीवन ले लीजिए, मुझे कोई दिक्कत नहीं है, मैं शरीर छोड़ने को तैयार हूँ, मेरे दादाजी के काम आ जाता है तो कोई दिक्कत नहीं। तो पौत्र का जीवन मृत्युदेव ने लिया और चले गए। 100 वर्ष की आयु मिल गई उन्हें। 100 वर्ष फिर जिए ययाति। ऐसा ययाति ने 10 बार किया, 1000 वर्ष का जीवन लेकर के जिए। हर बार उनके मन में कामना थी कि ये वाली पूरी हो जाए, वो वाली हो जाए, वो वाली हो जाए। और कहते हैं कि जब अंतिम बार उनने 100 वर्ष लिए तो उसके एक एक क्षण पर वो मृत्यु से प्रार्थना करते रहे कि हे भगवान आप मुझे उठा करके ले जाएं, पर मृत्यु नहीं आई। मृत्यु ने कहा कि साहब आप 100 वर्ष आपने कहे हैं, 100 वर्ष की आप प्रतीक्षा करिए। और ययाति ने जाते समय कहा कि मन की कामनाओं का कोई अंत नहीं है, मन की कामनाएं आग में घी के समान है। घी आप डालिए तो उससे आग बढ़ती है, बुझती नहीं। आप कामनाएं डालते जाइए, मन के आगे आप एक नहीं 1000 कामनाएं डालते जाइए। जितनी कामनाएं हम डालेंगे मन उतना ही ज़्यादा भड़कता जाता है, आगे की तरफ चलता जाता है। मन की कामनाओं का अंत नहीं होता। और दुर्भाग्य की बात यह है कि मन की एक कामना का अंत हो भी जाए, सपोज करें मन की एक कामना पूरी भी हो जाए, तो उससे मन कहाँ शांत रहता है? मन जो है आगे बढ़ने के बजाय पीछे चला जाता है। तो दोस्तों जो असली अध्यात्म है वो हमें दृष्टिकोण का परिवर्तन सिखाता है। असली अध्यात्म हमें ये सिखाता है कि जब हमारा दृष्टिकोण बदलता है तो जो पहली चीज़ हमारे अंदर निकल करके आती है, जो हमें यहाँ से एक विदाई के संदेश के रूप में, मन के भाव के रूप में लेकर के जाने की आवश्यकता है, वो है आत्मसंतोष। कि जितना हमारे पास है उतना पर्याप्त है, जितना भगवान ने हमें दिया उतना हमारी आवश्यकताओं के लिए एनफ है। एक जो इस संसार का नियम है दोस्तों वो ये है कि जो हमारे लिए भगवान की व्यवस्था है, जो विधि का विधान है, उससे ऊपर का मुझे कोई दिला नहीं सकता। जितना मैं ऊपर से लिखा करके लाया हूँ उससे ज़्यादा का कोई दिला नहीं सकता। यहाँ से लेकर के कोई त्रिदेवों के पास बैठा हो वहाँ तक किसी के पास इतनी ताकत नहीं है कि वो दिला दे जो मेरे पास नहीं है, और जो मेरे पास है वो मुझसे कोई छीन नहीं सकता। जितना हम विधि के विधान के पास से लेकर के आए हैं, जितना हम ऊपर वाले के पास से लेकर के आए हैं, उसे छीनने की सामर्थ्य किसी के पास नहीं है और उससे ज़्यादा देने की सामर्थ्य किसी के पास नहीं है। तो जितना है उसमें संतोष कर लेना पर्याप्त है। कई कई बार मन में लोगों के भाव आता है कि साहब हमें ज़्यादा मिल जाए। जो एक परम पूज्य गुरुदेव की युवा कार्यकर्ता के रूप में सबसे अपेक्षा थी हम सबसे कि मन में आत्मसंतोष आ जाए। जितना हमें मिला है, जितना आज की तारीख में मिला है, उसमें यदि हमारे जीवन में संतोष आ जाता है, मन में भाव आ जाता है कि जितना मिला उतना पर्याप्त है, तो वो जीवन के विकास के लिए बहुत ज़्यादा उपयोगी होता है। रामकृष्ण परमहंस के पास एक व्यक्ति आया और उनसे बोला कि साहब मैं माँ काली को जो है सोने का हार चढ़ाना चाहता हूँ। तो रामकृष्ण परमहंस बोले, भाई एक बात बता, तुझे लगता है कि तुझे सोना महत्वपूर्ण लगता है, तुझे लगता है भगवान के लिए भी महत्वपूर्ण है? हमें लगता है कि सोना कीमती है तो क्या भगवान के लिए भी कीमती है? भगवान के लिए तो धूल के बराबर है। तो सोना चढ़ा चाहे चांदी चढ़ा चाहे हीरा चढ़ा चाहे धूल चढ़ा, भगवान के लिए किसी मूल्य का नहीं है। तो ये भाव मनुष्य के अंदर से निकल करके आता है, परमात्मा के लिए इसी किसका कोई ज़्यादा उपयोग नहीं है। मैं आपको बताऊं कि परम पूज्य गुरुदेव के पास एक पहले सुप्रीम कोर्ट के लॉयर आया करते थे। तो गुरुदेव, आप लोग जब जाएं गुरुदेव के कक्ष में तो पीछे की तरफ एक अलमारी है और अलमारी में ताला लगा हुआ है जहाँ पर अभी गुरुदेव का साहित्य है। तो गुरुदेव के समय में वहाँ पर एक डिब्बी रखी रहती थी, एक डब्बा था रखा रहता था। तो टावरी जी आए एक दिन मिलने के लिए, सुप्रीम कोर्ट के लॉयर थे। उनके मन में शंका हुई। शंका ये हुई कि भगवान जाने गुरुदेव ने इसमें क्या रखा हुआ है, ताला लगाया हुआ है। तो उन्होंने कहा इसके अंदर पता नहीं क्या पैसे तो नहीं रखे हुए हैं कहीं गुरुदेव ने। तो जैसे ही उनके मन में शंका आई वैसे गुरुदेव ने चाबी निकाली, चाबी रखी रहती थी। बोले ऐसा कर कमल बेटा इसको खोल ले तू। उन्होंने कहा खोल के देख ले डिब्बे को। उनने खोल करके देखा तो उसमें वंदनीय माता जी की एक फ़ोटो थी और एक चवन्नी रखी थी। गुरुदेव बोले ऐसा कर तू इसे ले जा अपने साथ, चवन्नी को अपने साथ ले जा, माता जी की फ़ोटो को छोड़ जा। तो जो संतोष गुरुदेव के मन में था, चाहे कहीं आ जाए, किसी चीज़ में चले जाए, जो हमें देखने को मिलता था। जुगल किशोर बिरला जी थे, जो बहुत बिरला जहाँ से खानदान शुरू हुआ, गुरुदेव के शिष्य हुआ करते थे। तो जब गुरुदेव ने गायत्री के महापुरुष चरणों की समाप्ति करी तो वो गुरुदेव के पास पहुँचे और गुरुदेव से बोले कि गुरुदेव उस समय में 11 करोड़ रुपए लेकर के पहुँचे। बोले गुरुदेव ये 11 करोड़ आपको देना चाहता हूँ, आप गायत्री का ऐसा मंदिर बनाएं जैसा आज तक किसी ने नहीं देखा हो, सोने चांदी का हीरे जवाहरात का मंदिर आप बनाएं। तो गुरुदेव ने कहा कि ऐसा है जुगल जी, मैं पैसे किसी के नहीं लेता, आपके भी नहीं लूँगा, इस पैसों की तो मुझे आवश्यकता नहीं है, पर आप एक काम करो कि आप मेरे साथ चलो। मथुरा में थे, बोले हम लोग विश्राम घाट तक घूम करके आते हैं। चले, बोले उन लोगों को गिनना जिनके शरीर पर कपड़े नहीं हो, भूखे प्यासे हों, गरीब हों, ऐसे लोग गिनना। 100 लोग गिने जुगल किशोर जी ने और अभी तक विश्राम घाट नहीं पहुंच पाए थे। तो गुरुदेव बोले एक बार बताओ जुगल जी कि आप 100 करोड़ का 150 करोड़ का मंदिर बनाना चाहते हो, 150 करोड़ का मंदिर बनेगा और बाहर व्यक्ति भूखा बैठा होगा, भगवान को अच्छा लगेगा? बाहर व्यक्ति भूखा प्यासा बैठा होगा तो भगवान को संतोष होएगा कि मेरे बच्चे जो है भूखे प्यासे बैठे हैं। बोले आप सोने चांदी का मंदिर बनाओ, बाहर लोग जो है लाइन लगा करके खड़े हैं, तो कौन सा मंदिर चाहिए होगा? बोले इन पैसों को आप, इनसे आप स्कूल खोलो, इनसे आप हॉस्पिटल खोलो, इनसे अनाथालय खोलो, इनको आप व्यक्ति व्यक्ति में भगवान देख करके उनकी सेवा में लगाओ। बोले यदि मुझे, गुरुदेव बोले मुझे मंदिर बनाना होगा तो मैं गायत्री माँ को लोगों के हृदय में बैठाऊंगा, लोगों को चलता फिरता शक्तिपीठ बनाऊंगा, लोगों को चलता फिरता मंदिर बनाऊंगा। कि मंदिर बन जाए और बाहर कुछ नहीं हो रहा हो, इसका फ़ायदा नहीं है। तो दोस्तों पहली चीज़ जो अध्यात्म में देता है वो देता है आत्मसंतोष। जितना मिला है, जितना हम लोगों को मिला है वो हमारे उपयोग के लिए, हमारे जीवन के विकास के लिए पर्याप्त है। ये भाव हम लोगों को अध्यात्म के माध्यम से मिलता है। दूसरी चीज़ जो अध्यात्म देता है दोस्तों, वो देता है लोक सम्मान। कि लोग पद के आधार पर, पैसे के आधार पर, बहुत सारे दूसरे आधारों पर लोगों का सम्मान ले तो लेते हैं, पर वो हृदय से उठा हुआ प्यार नहीं है, वो हृदय से उठा हुआ सम्मान नहीं है, वो लोगों के मन से जन्म लेने वाली भावना नहीं है। लोगों को किसी के आधार पर चीज़ें मिल तो जाती हैं, पर वो लोगों के दिल से उठा हुआ प्यार नहीं। आपको दिल से उठा हुआ प्यार देखना हो तो आप विवेकानंद की हिस्ट्री को उठा करके देखो। जब विवेकानंद पहली बार कैलकाटा गए तो कैलकाटा पहुंचने पर उनकी जो गाड़ी थी उसमें जुतने के लिए लोगों ने घोड़ों को हटा दिया, घोड़ों को हटा दिया और शहर के जितने जज थे, शहर के जितने वकील थे, शहर के जितने भी मूर्धन्य नागरिक थे, वो आकर के जुट गए कि साहब इस गाड़ी को हम लोग लेकर के जाएंगे, हमारे अंदर ये भावना है, हम लोग लेकर के जाएंगे, इसको हम लोग अपने साथ लेकर के जाएंगे। आप लोगों को लोक सम्मान देखना हो दोस्तों तो मैं आपको गुरुदेव की कथा बताऊं। गुरुदेव जो है उनके पास जब किसी व्यक्ति ने गुरुदेव को थोड़ी चोट पहुंचा दी तो एक महिला थी बंगाल की, बिहार की, और वो जो थी गुरुदेव के पास अपने गांव में गई और बोलने लगी हमारे गुरुदेव को चोट लग गई। तो जो वहाँ के डॉक्टर थे उनके पास उसने जा कर के अपनी पीड़ा रखी। बोले कि साहब आपके पास जो भी सबसे अच्छी वाली दवाई हो वो आप दे दीजिए, मैं गुरुजी के लिए लेकर के जाना चाहती हूँ। तो जो डॉक्टर थे उनने 27 रुपये की सोफ्रामाइसिन आती है वो दी उनको, लेकर के आई हूँ गुरुदेव के पास। गुरुदेव के पास लेकर के आई तो उनने गुरुदेव को दी और गुरुदेव से बोली कि गुरुदेव आप इस दवाई को लगाना, आप ठीक हो जाएंगे। तो गुरुदेव दवाई क्यों लगाते, गुरुदेव को आवश्यकता नहीं थी। फिर गुरुदेव ने वो दवाई ली और तकिए के नीचे रख ली और जब तक गुरुदेव ने शरीर छोड़ा तब तक उसको अपने पास ही लेकर के रखते थे। और बोलते थे कि बेटा ये दवाई नहीं है, मेरे बच्चों का प्यार है, ये लोग जो है मेरे शिष्य नहीं है, मेरे बच्चे, इनको कोई तकलीफ हो जाए, इनको कोई कष्ट हो जाए तो इनके कष्टों को दूर करने के लिए मैं वहाँ पर खड़ा हूँ। तो ये जो अंदर से निकल करके आता है दोस्तों, ये सम्मान है, ये प्यार है। आदरणीय दत्ता माँ जी जब पहली बार गुरुदेव से मिलने के लिए पहुँचे तो ग्वालियर से गए थे मथुरा।
मिलने के लिए गए, पहली बार गुरुदेव से मुलाकात हो रही थी, पैर छुए उनने। गुरुदेव कहीं बाहर निकल रहे थे कार्यक्रम के लिए, तो गुरुदेव बोले कि आप बैठना, थोड़ी देर वेट करना, मैं होकर के आता हूँ, खाना खा करके जाना। तो दत्ता माँ जी को संकोच हुआ कि साहब पहली बार जा रहा हूँ मैं, कैसे खाना खा लूँ, मिल भी पहली बार रहा हूँ। बोले गुरुदेव मेरे रिश्तेदार रहते हैं यहाँ पर, मैं उनसे उनके यहाँ खाना खा लूँगा, रिश्तेदारों के यहाँ खाना खा लूँगा। तो गुरुदेव बोले खाना घर पे खाया जाता है, रिश्तेदारों के नहीं खाया जाता। तो दोस्तों वो जो प्यार का भाव था, वो जो अपनत्व का भाव था, वो जो आत्मीयता का भाव था, वो दूसरी चीज़ लेकर के आता है और उसका नाम है लोक सम्मान। तो जब हम लोग यहाँ से शांतिकुंज की पावन धरा से, पवित्र धरा से अपने लिए कुछ महत्वपूर्ण लेकर के जा रहे हैं, तो पहली चीज़ जो हमें लेकर के जाने की आवश्यकता है दोस्तों, वो है आत्मसंतोष। कि जितना हमें भगवान ने व्यवस्था बनाई है, जितना हम लोग ऊपर वाले के पास से लेकर के आए हैं, वो हमारी ज़रूरतों के लिए काफ़ी है। उसको हम लोग आगे लेकर के सतपथ पर बढ़ना चाहते हैं। जो आवश्यक होएगा वो व्यवस्था स्वयं परम पूज्य गुरुदेव बना देते हैं। जितना हम लोगों के लिए ज़रूरी है, जितना हम लोगों के लिए आवश्यक है, मैं एक नहीं हजारों उदाहरण आप लोगों को ऐसे गिना सकता हूँ दोस्तों, जहाँ पर व्यक्ति जिस चीज़ को मांगता हुआ गुरुदेव के पास आया, वहाँ पर गुरुदेव ने कहा कि साहब इसकी बेटा तुझे आवश्यकता नहीं है, तू ये काम कर, ये तेरे लिए आवश्यक है। हम लोगों के पुराने कार्यकर्ता हैं हसमुख भाई, वो आए, उनके पास $2000 रह गए थे बस, सारा उनका जितना बिजनेस था वो बिक गया था। गुरुदेव के पास आए, गुरुदेव मेरा सारा सामान चला गया है, इतना ही पैसा बचा है बस, विदेश के कार्यकर्ता थे, अब मैं यहीं रहना चाहता हूँ। गुरुदेव बोले बेटा तेरी यहाँ आवश्यकता नहीं है, तू कहीं और जा, तेरे लिए कहीं और व्यवस्था है। बोले गुरुदेव मैं क्या करूँ, तो सब चला गया। गुरुदेव बोले ऐसा कर कि बेटा जितनी तेरी गाड़ी में पेट्रोल है तू लेकर के ऊपर की तरफ बढ़, जहाँ तेरी गाड़ी का पेट्रोल समाप्त हो जाए और जो तेरे हाथ में खरीदने को आए वो तू खरीद लेना, पीछे की व्यवस्था मैं बना दूंगा। तो लेकर के चले, मसूरी पहुँच गए। मसूरी में जाकर के उनकी गाड़ी एक जगह पे खराब हो गई, बिल्कुल सारा पेट्रोल ख़त्म, आसपास दूर दूर तक जंगल के अलावा कुछ नहीं। एक आदमी खड़ा था बस वहाँ पर, बोला साहब मैं इस पहाड़ी का मालिक हूँ, मेरे को प्रेरणा आई है कि पहाड़ी बेचनी है। उसने कहा कितने जितने दाम पड़ेंगे। $1850 की पहाड़ी थी, $1850 उनके हाथ में थे, उनने दिया और पहाड़ी खरीद ली। वापस आकर गुरुदेव के पास आके बैठ गए, गुरुदेव मैं पहाड़ी खरीद के आया हूँ। <laughs> गुरुदेव बहुत हंसे। गुरुदेव बोले अरे बेटा तू पहाड़ी खरीद के आया, क्या करेगा वहाँ पर? बोले मुझे तो कुछ नहीं पता, मैं तो तेल का व्यापार करता हूँ, आप बताइए क्या करना है। गुरुदेव बोले तू वहाँ पर स्कूल खोल, तू वहाँ पर स्कूल खोल, लड़कियों के लिए स्कूल खोल, पीछे की व्यवस्था मैं बनाता हूँ। तो बोले गुरुदेव मैं तो ज़िंदगी में स्कूल नहीं चलाया। गुरुदेव बोले तू बेटा आपकी बार चला करके देख। और उनने दोस्तों वो स्कूल चलाया, इधर उत्तर भारत का मसूरी का सबसे ज़्यादा प्रसिद्ध स्कूल लड़कियों की एजुकेशन के लिए। जब उनने उसको छोड़ा तो उसकी कीमत 250 करोड़ रुपए के करीब थी, उस स्कूल की कीमत। तो जहाँ से गुरुदेव छोड़ करके आए, जिसके लिए गुरुदेव ने जो व्यवस्था बनाई, हर एक को लगता है कि साहब मेरे लिए व्यवस्था थी, वो व्यवस्था थी, ऐसी व्यवस्था नहीं थी। गुरुदेव ने बहुत दूर की जन्म जन्मांतरों की देख करके बनाई हुई व्यवस्था है। अभी परसों नरसों में एक सज्जन से मिला, उनसे गुरुदेव की बात हुई कि वो उनको जेल हो गई, हथकड़ियाँ लग गई, हाई कोर्ट पहुंच गए, सुप्रीम कोर्ट पहुंच गए, सारी बेल निरस्त हो गई।
पेरोल पर रिहा हुए तो सबसे पहले भाग करके गुरुदेव के पास आए कि गुरुदेव मेरे को तो जेल हो गई, अब क्या करूं। गुरुदेव बोले बेटा कठिन प्रारब्ध है, काटना पड़ेगा, तो ऐसा कर कि नीचे जा, लुहार से दो छल्ले बनवा और अपनी उंगलियों में पहन ले और चला जा। उन्होंने कहा ठीक है साहब, गुरुदेव ने कहा है कोई विशेष बात होगी। छल्ले बनाए, उंगलियों में पहने, चले गए। वहाँ पहुँचे तो केस ऐसा गायब हो गया जैसे कभी था ही नहीं, कभी था ही नहीं, जिंदगी में आए और चला गया, एकदम विदा हो गए। अब वो उनने वो छल्ले लिए, पूजा की जगह पर रख दिए और रोज उसकी पूजा करने लगे। गुरुदेव गए कार्यक्रम में, तो गुरुदेव को लेकर के गए वो मंदिर में, बोले गुरुदेव आके देखिए साहब, मैंने वो छल्ले आपके दिए हुए थे, वो पूजा की जगह पर रखे हुए हैं, रोज पूजा करता हूँ। गुरुदेव अरे बोले अरे बेटा तू छल्ले की पूजा क्यों कर रहा है, तो जीवन की पूजा कर। तो गुरुदेव वो नहीं बोले नहीं नहीं आपने दिए थे तो छल्ले मैं रखता हूँ ताकि रोज इसकी पूजा कर सकूँ। गुरुदेव बोले बेटा वो बात नहीं थी, तेरे हाथ में हथकड़ी लगी हुई थी, कितना भी प्रारब्ध काटता तो थोड़ा तो छू करके जाना था, हाथ में छल्ले पहनने से वो निकल गया, हाथ में जो तूने छल्ले पहने वो हथकड़ियों की जगह पे पहने, उतने में तेरा प्रारब्ध निकल गया। तो दोस्तों बहुत सारी चीज़ों की व्यवस्था ऐसी है जो गुरुदेव ने बहुत दूर की बहुत सारी चीज़ों को देख करके बनाई है। एक चीज़ जो हम लोग यहाँ से जाएं वो आत्मसंतोष लेकर के जाएं, गुरुदेव के ऊपर समर्पण लेकर के जाएं। हमारे जीवन की योजना क्या है, हमारे जीवन का पथ क्या है, हमारे जीवन का उद्देश्य क्या है, हमें उनने किस उद्देश्य के साथ, किस योजना के लिए, किस प्रयोजन को पूर्ण करने के लिए यहाँ पर भेजा है, इसको हम नहीं जानते पर वो बेहतर तरीके से जानते हैं। उनको अच्छे से पता है कि हमारे जीवन से उनको किस समय में किस कार्य को लेना है और किस तरीके से लेना है। तो अपने जीवन को उनके हाथ में छोड़ देना एक ऐसा भाव है जो संतोष भी लेकर के आता है और लोगों का प्यार और सम्मान भी लेकर के आता है। इसको हमें यहाँ से लेकर के जाने की आवश्यकता है। और जब अध्यात्म आता है दोस्तों, असली अध्यात्म आता है तो जीवन में एक और चीज़ लेकर के आता है और उसका नाम है देवी अनुग्रह। कि आप लोग कहीं पर किसी भी कष्ट कठिनाई में हो, आपके अंदर संतोष लेकर के आता है, लोगों का सच्चे हृदय का प्यार लेकर के आता है, श्रद्धा लेकर के आता है, सम्मान लेकर के आता है। और एक ये भाव लेकर के आता है कि हम दुनिया में कहीं भी किसी भी जगह पर कठिनाइयों में खड़े हों, भगवान का सपोर्ट आएगा और हम लोग वहाँ से पार हो जाएंगे। कितनी भी कठिनाई हो, कितनी भी तकलीफ हो, गुरुदेव का आशीर्वाद आएगा, हम लोग वहाँ से निकल जाएंगे। बड़ौदा के राजा थे रंजीत सिंह। रंजीत सिंह आ रहे थे इंग्लैंड से, अपनी पत्नी के साथ थे, नई नई शादी हुई थी। तो एकदम भयंकर नाव में तूफान आने लगा, बिल्कुल गिरने लगी। जहाज का कैप्टन भी घबरा गया, उसने कहा कि साहब डूब जाएंगे किसी भी समय। तो पत्नी ने रंजीत सिंह की ओर देखा तो देखा बड़े निश्चिंत बैठे हुए हैं आराम से, उनको तो कोई टेंशन नहीं है। तो उनने कहा कि साहब इतना बड़ा तूफान आया है, जहाज का कैप्टन भी घबरा रहा है, आप इतनी शांति के साथ कैसे बैठे हो, आपको कोई तकलीफ नहीं हो रही? तो रंजीत सिंह ने अपनी तलवार निकाली और पत्नी की गर्दन पर रख दी। तो पत्नी बोली मजाक सूझ रहा है आपको इस समय, बताओ सब लोग डूब रहे हैं, इस समय में आप मेरी गर्दन पर तलवार रख रहे हो। तो रंजीत सिंह बोले तुम्हें डर नहीं लग रहा? बोले मुझे डर क्यों लगेगा, आप मेरे पति हो, आप पे भरोसा है।
तो बोले उस पर भी तो मुझे भरोसा है, वो मेरा पिता है, मुझे क्यों डुबाएगा? वो जो भगवान ऊपर बैठा है उस पर भी मुझे पूरा भरोसा है, मेरा पिता है, वो मुझे क्यों डुबाने वाला है? तो दोस्तों ये भरोसा हम लोग जब यहाँ से लेकर के जाते हैं, ये संतोष अपने अंदर लेकर के जाते हैं। आप इतनी बढ़िया बढ़िया योजनाएं, अभी आदरणीय दुबे माँ जी बता रहे थे कि इतने सारे बढ़िया संकल्प यहाँ से लेकर के आए हैं, उनके क्रियान्वयन के लिए सारी व्यवस्था को आप लोग लेकर के जा रहे हैं। तो जिस भाव को यहाँ से लेकर के जाने की आवश्यकता है वो ये है कि कितनी भी विषम वेला हो, कितनी भी जीवन की कठिनाइयाँ हों, कितनी भी चुनौती भरी परिस्थितियाँ हों, हमारे जीवन का जो मैप है, हमारे जीवन का जो नक्शा है, हमारे जीवन की जो योजना है, हमारे जीवन का जो तरीका है, हमारे जीवन में किस समय में कौन सी घटना कब कहाँ घटनी है, इसकी पूरी व्यवस्था परम पूज्य गुरुदेव ने हमारे जन्म लेने से पहले बना दी। ऐसा कोई व्यक्ति gayatri pariwar में नहीं है। इस बात को आप लोग लिख करके ले लीजिए। आदमी कोई सा भी रोल कर रहा हो, मंच पर चढ़ा हुआ हो, मंच से नीचे बैठा हुआ हो, यहाँ हो, उस तरफ हो, हर व्यक्ति के लिए गुरुदेव ने उसके जीवन की व्यवस्था उसके जन्म लेने से पहले बना दी। और ये अपना जीवन उनके हाथों में पूरे विश्वास के साथ समर्पित कर देने से जो मार्ग निकल करके आता है, जो राह निकल करके आती है, जो रास्ता निकल करके आता है, वो वही होता है जो उनने हमसे हमारे लिए पहले से तय कर रखा है। तो एक भाव जो हमें दोस्तों यहाँ से लेकर के जाने की आवश्यकता है वो है आत्मसंतोष। दूसरा, लोगों का प्यार, लोगों का अपनापन, लोगों की श्रद्धा। तीसरा, भगवान के अनुग्रह का भाव कि जहाँ कहीं पर भी हैं भगवान हमारे ऊपर सदैव अपनी कृपा रखते हैं, सदैव अपना अनुग्रह रखते हैं, सदैव अपना आशीर्वाद रखते हैं। तो दोस्तों आज के दिन में इन घटनाओं के परिप्रेक्ष्य में जब बहुत सारी ऐसी घटनाएं घट रही हैं जो इस ओर इशारा कर रही हैं कि युग के परिवर्तन की शुरुआत हो चुकी है, मैं यही कहूँगा कि हम लोगों के मन में इस भाव को बड़ी गहराई के साथ और गंभीरता के साथ विकसित होने की आवश्यकता है कि गुरुदेव ने हर व्यक्ति के लिए जो योजना बनाई है वो सही समय पर अपने फल को लेकर के आएगी, सही समय पर अपने अपने क्रियान्वयन को लेकर के आएगी। और इन क्षणों में मैं यही कहूँगा दोस्तों कि उस विश्वास को फिर से मजबूत करने की आवश्यकता है जिस विश्वास को लेकर के हम लोग gayatri pariwar का अंग बने। आप लोग इस बात को पूर्ण भरोसे के साथ जाना दोस्तों कि आप लोग जहाँ कहीं पर भी जाएंगे, जहाँ कहीं पर भी जाकर के आप लोग gayatri pariwar का कोई भी कार्य करेंगे, हमारी ओर से यदि एक हाथ उठेगा तो उनकी ओर से हजार उठते हैं। हम लोग यदि एक काम करने का प्रयत्न करते हैं तो उनकी तरफ से हजारों ऊर्जाओं का बल आता है। हम लोगों को पता नहीं चलता। कई बार हम लोग ऐसी जगहों पर जाकर के खड़े हो जाते हैं जहाँ पर हमें लगता है कि अनेकों चुनौतियाँ हैं, अनेकों लोग हैं जो भगवान जाने हमारा सहायता करेंगे कि नहीं करेंगे। और जो भगवान पीछे से मदद बनाते हैं, भगवान जो पीछे से व्यवस्था बनाते हैं, वो बिल्कुल अतुलनीय होती है, अपरिमित होती है। जब पटना का अश्वमेध होने वाला था तो लोगों को बहुत चिंता थी कि पता नहीं, उस समय में श्री लालू यादव जी जो थे वो मुख्यमंत्री थे बिहार के, लोगों को चिंता थी कि पता नहीं कितना सहयोग मिल पाएगा कि नहीं मिल पाएगा, और एडमिनिस्ट्रेशन में भी बहुत ज़्यादा सहयोग नहीं मिल रहा था। तो लोग वंदनीय माता जी के पास पहुँचे, उनसे बोले कि माता जी बहुत चिंता है, पता नहीं सहयोग मिल पाएगा कि नहीं मिल पाएगा, बहुत सारे लोग विरोध कर रहे हैं।
तो माता जी बोली कोई बात नहीं बेटा, जो लोग विरोध कर रहे हैं वही लोग झंडा लेकर के खड़े होंगे। और जब हम लोग पटना अश्वमेध के लिए गए तो जहाँ से हवाई जहाज़ लैंड करता है करीब 12-14 किलोमीटर पहले, जहाँ से कि इसको पॉइंट ऑफ अलाइनमेंट बोलते हैं, हवाई पट्टी पे उतरने से पहले आ जाता है, वहाँ के बाद हवाई जहाज़ इधर उधर नहीं जाता, सीधे उतरता है। जब वहाँ उतरे तो पायलट जो था उसने वंदनीय माता जी के पैर छुए आकर के बोला, माता जी मैं भगवान जाने कब से चल रहा हूँ यहाँ पर इस सेक्टर में, पहली बार देख रहा हूँ कि जो पॉइंट ऑफ अलाइनमेंट है और वहाँ से लेके हवाई पट्टी तक सिर्फ पीला पीला दिखाई पड़ रहा है और कुछ दिखाई नहीं पड़ रहा, पीला पीला दिखाई पड़ रहा है। और जब वहाँ पर लैंड किया तो ऐसा कोई टॉप टू the bottom में अधिकारी नहीं था जो माता जी के दर्शन के लिए वहाँ पर ना आया हो। इतनी लंबी लाइन, अपने कार्यकर्ताओं से हम लोग मिल पाते उससे पहले माता जी को करीब 2.5 किलोमीटर की लाइन तो अधिकारियों की थी जिनसे मिलनी पड़ी, इन लोगों से सबसे मिलने के लिए। और वो सारे के सारे लोग अपना यज्ञ समझ करके वहाँ पर पूर्ण व्यवस्था के साथ उपस्थित थे। तो दोस्तों, कितनी भी चुनौती भरी परिस्थितियाँ हों, उनका अनुग्रह, उनका आशीर्वाद, उनकी कृपा सदा हमारे साथ है। तो हम लोग आज इस शुभ अवसर पर जब यहाँ से विदा हों दोस्तों, तो इस चिंतन को अपने साथ लेकर के विदा हों कि युग निश्चित रूप से बदल रहा है, दुनिया बड़ी तेज़ी से बदल रही है। वो समय जो गुरुदेव कई कई बार कह करके गए हैं, बोल करके गए हैं, जिसकी वो व्यवस्था बना करके गए हैं, वो हम लोगों की आंखों के सामने इतनी तेज़ी से आ जाएगा, इतनी शीघ्रता से आ जाएगा और इतनी स्पष्टता के साथ आ जाएगा कि लोगों को तैयारी का मौका नहीं मिलेगा। सिर्फ वही लोग सुरक्षित रहने वाले हैं जिनको परम पूज्य गुरुदेव ने अपने घोंसले में बड़े प्यार के साथ रख दिया है, यहाँ पर आकर के बिठा दिया है। आदरणीय कालीचरण महाजी नहीं है यहाँ पर, पर जिस दिन कालीचरण महाजी पहली बार मिले गुरुदेव से, तो गुरुदेव ने उनसे पूछा कि बेटा तुझे क्या चाहिए मांग। तो महाजी बोले कि मैं तो पहली बार मिल रहा हूँ, अभी तो मैं आपका कोई काम भी नहीं करता गुरुदेव, आप मुझसे क्यों पूछ रहे हैं कि क्या चाहिए। तो गुरुदेव बोले बेटा घर में बच्चे काम नहीं करते हैं, पर सबसे ज़्यादा प्यार माता पिता का उन्हें मिलता है। बच्चे क्या काम करते हैं, कोई काम नहीं करते, पर माता पिता उनका हमेशा ध्यान रखते हैं। बोले ऐसे मेरे हज़ारों बच्चे हैं जो कोई काम नहीं करते, पर मैं उनका हमेशा ध्यान रखता हूँ, उनको कोई दिक्कत नहीं आए, परेशानी नहीं आए। तो दोस्तों, वो लोग जो गुरुदेव के समय से जुड़े हैं, जो बाद में जुड़े हैं, जो बाद में आए हैं, उनमें से कोई ऐसा व्यक्ति नहीं है जो गुरुदेव की इच्छा के, उनके चाहत के बगैर gayatri pariwar में आया है। वो एक योजना का अंग होकर के आया है, जो एक कार्य हम लोग निश्चित रूप से कर सकते हैं, समर्पण के साथ कर सकते हैं कि अपने अंतर्मन में गहरे उतर करके उस उद्देश्य को याद करें, उस भाव को याद करें कि गुरुदेव हमसे कराना क्या चाहते हैं, वो क्या चीज़ है जो गुरुदेव हमारे माध्यम से कराना चाहते हैं। और उसके लिए फिर बिना किसी शंका के, बिना किसी संकोच के, बिना किसी भय के, बिना किसी चिंता के हम लोग पूर्ण समर्पित होकर के यहाँ से एक ही निष्ठा के साथ विदा हों कि उस कार्य को किसी भी हालत में, किसी भी परिस्थिति में अंजाम देना है। तो वो उद्देश्य जो गुरुदेव के मन में आप लोगों को, हम सबको जन्म देने के पीछे रहा होगा, वो अपने अभीष्ट को भी प्राप्त करेगा, अपने लक्ष्य को भी प्राप्त करेगा। तो भगवान करे ये सारी बातें चरितार्थ हों, पूर्ण हों, यही हम लोगों की शुभकामना है, यही हम लोगों की मंगल कामना है।